नमस्कार दोस्तों, बहुत सारे लोगों ने गलती यहाँ पे कर दी है। देखिए बहुत सारे लोगों के पास 10-20 बॉन्ड थे, लेकिन एक ही बॉन्ड अपलोड करके छोड़ दिया गया, फाइनल सबमिट कर दिया गया। तो उन लोगों का जो है पैसा निश्चित रूप से हो सकता है अटक जाए और उनको बाद में परेशानी हो जाए। तो इसीलिए ये वीडियो मैं लेकर आया हूँ, तो आपको सब कुछ करके दिखाने वाला हूँ, एक एक स्टेप, रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, पंजीकरण कैसे करना है, लॉगिन कैसे करना है, फॉर्म को कंप्लीट कैसे करना है, एक से अधिक दावा है तो कैसे जोड़ेंगे, और 10,000 से ऊपर पैसा है तो क्या क्या भरेंगे, फिर आपका जो दावा प्रपत्र है वो कैसे भरेंगे, उसमें क्योंकि बैंक का नाम मांग रहा है तो कौन सा बैंक का नाम भरेंगे, ये सब जानकारी जो मैं आपको पूरी टोटल विस्तृत रूप से दिखाने वाला हूं, तो बने रहिएगा। सबसे पहले क्या करना होगा, रजिस्ट्रेशन कैसे करना है ये जान लेते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं जमाकर्ता पंजीकरण पे आपको क्लिक कर लेना है। अब आपका रजिस्ट्रेशन पेज खुल जाएगा। यहाँ पे आपको आपका आधार कार्ड का जो भी 4 अंक है, ठीक है, जो भी 4 अंक है अंतिम वाला, वो यहाँ पे डाल देंगे। डालने के बाद यहाँ पे आपको एक मोबाइल नंबर डाल देनी है, ठीक है, जो भी आपका मोबाइल नंबर है वो आप यहाँ पे 10 अंकों का मोबाइल नंबर डाल देंगे, लेकिन ये मोबाइल नंबर जो है वो आधार कार्ड से जुड़ा होना चाहिए, ठीक है। फिर यहाँ पे OTP पे क्लिक करेंगे तो आपको एक OTP भेज दी जाएगी, देख सकते हैं। यहाँ पे OTP डालेंगे, जो भी आपका OTP है, और सत्यापित पे क्लिक करेंगे तो आपका ये रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। अब नेक्स्ट आ जाता है जमाकर्ता लॉगिन। अब इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही अब फिर से वही प्रक्रिया अपनाना है। यहाँ पे अंतिम वाला 4 अंक आधार कार्ड का डालेंगे, मोबाइल नंबर डालेंगे, फिर OTP पे क्लिक कर देंगे। OTP पे जैसा ही क्लिक करेंगे आपको OTP मिल जाएगी। यहाँ पे OTP डाल के यहाँ पे सत्यापित कर लेंगे। तो OTP डालने के बाद सत्यापित यहाँ पे क्लिक करेंगे, सत्यापित आपका हो जाएगा। अब आधार वेरिफिकेशन का जो है अगला स्टेप खुलता है। देखिए ये खुल गया। अब यहाँ पे आपको ये सब देख लेना है, ज़्यादा कुछ करना नहीं है। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको सहमति का, ठीक है। चूँकि यहाँ पे 21/7/2023 को ही ये स्वीकृत कर लिया गया था, इसलिए यहाँ पे स्वीकृत सहमति का ऑप्शन नहीं दे रहा है। लेकिन आपका अगर सहमति नहीं हुआ है तो यहाँ पे सहमति का ऑप्शन देगा। सहमति पे क्लिक करेंगे और उसके बाद अगला बटन जो दिखाई दे रही है इस पे आपको क्लिक कर लेना है। अब देखिए यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे 12 अंकों का आधार कार्ड नंबर मांगा जाएगा, वो आपको यहाँ पे डालना है और OTP पे क्लिक करना है।
ये देखिए OTP सत्यापित होते ही आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे आपका जो डिटेल है वो आ जाएगा। अगर आपका NPCI से लिंक नहीं रहेगा तो वो नहीं होगा, ठीक है। तो NPCI से अगर आपका लिंक नहीं है तो आप rojgarbihar.com पे आ जाएंगे, ठीक है। rojgarbihar.com पे आने के बाद आपको देखिए फॉर्म मिल जाती है, कौन सा फॉर्म क्या करना है, देखिए यहाँ पे नीचे आना है और यहाँ पे जो आपको फॉर्म दिखाई दे रही है Aadhaar plus bank account linking, यहाँ पे स्टेटस है, यहाँ पे स्टेटस चेक कर सकते हैं। और डीबीटी फॉर्म देखिए, एनपीसीआई फॉर्म जो है यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद इस फॉर्म को भरकर अपने बैंक में जमा कर देना है। तो आपका जो आधार से बैंक खाता है वो लिंक हो जाएगा। जो भी आप अकाउंट लिंक करवाना चाहते हैं उसका डिटेल भर के अपने बैंक में जाके जमा कर सकते हैं। तो ये फॉर्म आपको हो गया। अब यहाँ पे देखिए इसमें नाम आने के बाद यहाँ पे देखिए सबसे पहले पूछा जाता है आपका ईमेल आईडी। यहाँ पे वैकल्पिक है, डालना चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो अगला पे ये जो आपको बटन दिखाई दे रही है अगला पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही अगला पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले सोसाइटी सेलेक्ट करने को कहा जाता है, ठीक है। तो सोसाइटी को पहले सेलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आपका चारों में है तो देखिए पहले एक एक करके आपको सेलेक्ट करना है। पहले देखिए मैं एक यहाँ पे कर देता हूँ, पहला वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे मेंबरशिप नंबर डाल देंगे, जो भी आपका मेंबरशिप नंबर है। फिर यहाँ पे अकाउंट नंबर डाल देंगे। अगर देखिए यहाँ पे अकाउंट नंबर कहाँ से मिलेगा मैं आपको बता देता हूँ। आपका जो बॉन्ड है, बॉन्ड देख सकते हैं, आपके पास भी बॉन्ड होगा सहारा का, तो उसमें नीचे यहाँ पे अकाउंट नंबर होता है। यहाँ पे ऐसे यहाँ यही वाला अकाउंट नंबर डालेंगे। मेंबरशिप नंबर देखिए यहाँ पे है, ठीक है। रिसिप्ट नंबर भी, सर्टिफिकेट नंबर भी यहाँ पे है। तो ये सब जानकारी जो है यहाँ पे भरना है। तो देखिए रिसिप्ट नंबर रसीद संख्या हो गया, प्रमाण पत्र या पासबुक नंबर, अगर आपके पास प्रमाण पत्र है तो प्रमाण पत्र संख्या डालेंगे, सर्टिफिकेट नंबर, या फिर अगर आपके पास मंथली वाला पासबुक है तो पासबुक का यहाँ पे अपलोड कर देंगे स्कैन करके। फिर खाता खोलने की डेट कब थी, पॉलिसी कब लिया था आपने, वो यहाँ पे सेलेक्ट करके डालेंगे कैलेंडर से। फिर यहाँ पे डिपॉजिट अमाउंट, यहाँ पे ध्यान देना है कि डिपॉजिट अमाउंट मांगा जा रहा है, यानी कि जमा जो आपने किया है वो मांगा जा रहा है, मैच्योरिटी नहीं डालना है। देखिए जैसा कि इस फॉर्म की बात करें तो देखिए यहाँ पे 61,000 जमा है, ठीक है, लेकिन इसकी मैच्योरिटी जो है 70,000 है, तो मैच्योरिटी नहीं डालना है, ये आपका जो जमा किए हैं आप वो आपको डालना है, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देना है। फिर अगर आपने कोई लोन वगैरह लिया है, आंशिक भुगतान वगैरह हुआ है, तो यहाँ पे अमाउंट डाल देंगे, ठीक है। अगर आपने कोई लोन वगैरह लिया है सोसाइटी से तो उसका डिटेल यहाँ पे फिल कर देंगे। चलिए मैं यहाँ पे दोनों को हटा देता हूँ और जो आपका बॉन्ड पेपर है इस प्रकार से आपको खींच लेना है फोटो, और फोटो या पीडीएफ दोनों में से कुछ भी आप डाल सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो कि आपको बताया गया 200 KB के अलग से कम का होना चाहिए या 200 KB तक का होना चाहिए। तो यहाँ पे अपलोड कर देंगे और दावा जोड़े पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे जो है आपका ऐड हो जाएगा। चलिए एक मैं आपको करके दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे पीडीएफ भी फाइल बोल रहा है, लेकिन पीडीएफ ले नहीं रहा है, आपको फोटो ही जेपीजी, PNG या जेपीजी में आपको अपलोड करना है। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ब्राउज करेंगे और जो भी आपका सर्टिफिकेट है उसको अपलोड कर देंगे। मैं सैंपल के रूप में आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे दावा जोड़ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए एक जो है यहाँ पे ऐड हो गया, ठीक है, ऐड हो गया। अब अगर आपके पास एक्स्ट्रा और भी है तो फिर से आपको यहाँ पे सोसाइटी सेलेक्ट कर लेना है। जो भी आपका सोसाइटी है सेलेक्ट करेंगे। अगर एक ही सोसाइटी में 10 है तो एक ही सोसाइटी सेलेक्ट करेंगे, अगर दूसरे दूसरे में है तो दूसरा सेलेक्ट कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे एक फिर से वही सेलेक्ट कर देता हूँ। फिर मेंबरशिप नंबर डालेंगे, जो भी आपका मेंबर नंबर है। फिर यहाँ पे अकाउंट नंबर है, जो भी आपका अकाउंट नंबर है वो डालेंगे, ठीक है। फिर रिसिप्ट नंबर जो भी है उसे डाल देंगे। मैं सैंपल के रूप में आपको सिर्फ डाल के दिखा दे रहा हूँ। फिर यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे अकाउंट नंबर, पासबुक नंबर है वो डाल देना है। फिर डेट सेलेक्ट करके डाल देना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, ये मैंने कर दिया। अब यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे डिपॉजिट अमाउंट है, तो फिर मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, जो भी आपका है वो डाल देंगे। फिर यहाँ पे चूज करेंगे, क्लिक करेंगे और फिर से अपलोड कर देंगे। मैं सिर्फ आपको एक सैंपल के रूप में बता रहा हूँ। देखिए दावा जोड़े पे क्लिक करेंगे तो दूसरा भी ऐड हो गया, दूसरा भी ऐड हो गया। इसी प्रकार से एक एक करके आपको भरते जाना है। अगर दूसरे सोसाइटी में है तो दूसरा सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। जो भी आपका सोसाइटी का नाम आपको बॉन्ड में दिखाया गया है, आप बॉन्ड में चेक कर सकते हैं। ये देखिए सोसाइटी का नाम जो है, देखिए Sahara credit cooperative society limited. यहाँ पे जो एड्रेस है लखनऊ, तो यही आपका सोसाइटी है। अगर आपके में मध्य प्रदेश है या फिर कोलकाता है तो वो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे कौन कौन से है, तो कोऑपरेटिव सोसाइटी लिमिटेड है, फिर आपका हमारा India credit cooperative society limited है। तो जो भी आपका उससे है इसमें से सेलेक्ट कर लेंगे। मैं यहाँ पे फिर से एक डाल देता हूँ, देखिए यहाँ पे मैंने डाल दिया, ठीक है। जो भी आपका है उसे डाल देंगे। फिर यहाँ पे अमाउंट डाल देंगे, खाता संख्या डाल देंगे और डेट सेलेक्ट कर देंगे। फिर मैं देखिए एक और सेलेक्ट कर देता हूँ। करने के बाद फिर यहाँ पे अमाउंट डाल देंगे, फिर यहाँ पे चूज करेंगे और डाल देंगे। तो देखिए यहाँ पे दावा जोड़े पे क्लिक करेंगे तो तीसरा भी ऐड हो गया। तो इसी प्रकार से एक एक करके सब आपको अपलोड कर देना है। जितने भी आपके पास 100, 50, 10, 20, 30 जितने भी है सबको एक एक करके ऐड करना है। उसके बाद यहाँ पे अगला पे क्लिक कर देना है।
तो दोस्तों देख सकते हैं मैंने यहाँ पे 6 ऐड किया है, 6 प्रकार का मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। तो इसी प्रकार से आप भी ऐड कर सकते हैं। अगर कुछ गलती हो जाती है तो एडिट पे क्लिक करके आप सुधार भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पे डिलीट पे क्लिक करके हटा भी सकते हैं। और यहाँ पे देखिए एक कंफ्यूजन बहुत सारे ग्राहकों को है। यहाँ पे क्या करना है, जो डिपॉजिट अमाउंट है सिर्फ एक ही बॉन्ड का भरना है। ये नहीं कि आपके पास 10 बॉन्ड है तो 10 बॉन्ड का ही 10 बॉन्ड का पैसा एक ही बार लिख देंगे, ऐसा नहीं। हर बॉन्ड में जितने भी बॉन्ड आपके पास है उसमें राशि दिया होगा, जमा राशि, वो जमा राशि आपको एक एक करके लिखना है, ठीक है। एक एक करके ही भरते जाना है, तभी आपको यहाँ पे ऐड होगा। ठीक, देख सकते हैं एक एक करके मैंने यहाँ पे ऐड किया, जो भी था वो यहाँ पे ऐड किया है। अब अगला बटन पे क्लिक कर देंगे, सारे के सारे जब ऐड हो जाएंगे तो।
जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो अब देखिए यहाँ पे फॉर्म जनरेट हो चुका है, ठीक है। तो फॉर्म जनरेट हो चुका है, इसको आपको प्रिंट करके रख लेना है। अगर आपका ये दिखाई नहीं देता है, क्योंकि बहुत सारे कंप्यूटर लैपटॉप में सपोर्ट नहीं करता है, तो ये नहीं भी दिखाई देगा। तो क्या करना है, कुछ नहीं करना है, नहीं भी दिखाई दे तो यहाँ पे डाउनलोड का जो लिखा हुआ है फॉर्म डाउनलोड करें, इस पर क्लिक करेंगे तो डाउनलोड हो जाएगा। अगर नहीं भी होता है तो यहाँ दावा अनुरोध प्रपत्र जनरेट करें पे क्लिक करेंगे तो तब जाके आपका ये दिखाई देने लगेगा। अगर नहीं भी दिखाई देता है तो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए इसको डाउनलोड कर लेते हैं। देख सकते हैं जितना भी मैंने ऐड किया है वो यहाँ पे ऐड हो चुका है फॉर्म में। इसको डाउनलोड कर लेना है, पहले डाउनलोड करते हैं। तो डाउनलोड पे क्लिक करते हैं तो देखिए एक मैसेज मिलेगा कि अगर इसको आप डाउनलोड कर लेते हैं तो फिर इसके बाद आप सुधार नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो पहले देख लीजिएगा, अगर सब कुछ ठीक है तभी डाउनलोड करिएगा। मैं यहाँ पे मैंने देख लिया है सब कुछ ठीक है, ठीक पे क्लिक कर देते हैं। तो ये फॉर्म देखिए डाउनलोड हो चुका है। अब इस फॉर्म को डाउनलोड करने के बाद आप प्रिंट कर लेंगे। प्रिंट करने के बाद यहाँ पे देखिए सारा का सारा डिटेल दिखाई दे रहा है, ठीक है। सारा का सारा जो भी आपने ऐड किया है, जितना भी अकाउंट आपने ऐड किया है सारा दिखाई देगा। तो यहाँ पे आने के बाद अब इसमें क्या क्या भरना है ध्यान दीजिएगा। ऊपर में आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, नाम वगैरह ऑटोमेटिक आ जाएगा। सिर्फ यहाँ पे आपको फोटो चिपका देनी है। फोटो चिपका कर और फोटो पे आधा सिग्नेचर होना चाहिए और आधा इस कागज पे, ठीक है। तो आधा क्रॉस सिग्नेचर कर देंगे। करने के बाद यहाँ पे देखिए बैंक का नाम पूछ रहा है। जिस भी बैंक में आप पैसा चाहते हैं, यानी जो बैंक आपका NPCI से लिंक है, आधार से लिंक है जो बैंक, उस बैंक का नाम यहाँ पे लिख देंगे। जो भी आपका बैंक का नाम है वो लिखेंगे और ब्रैकेट में करके आप अकाउंट नंबर, IFSC code भी लिख सकते हैं, ठीक है। लिखने के बाद और नीचे आएंगे तो नीचे आपको यहाँ पे सिग्नेचर वगैरह करनी है, देख पा रहे होंगे। स्थान का नाम लिख देना है, प्लेस में आप अपने डिस्ट्रिक्ट, अपने गांव का नाम लिख सकते हैं। यहाँ पे मोबाइल नंबर लिखने का ऑप्शन दिया है तो मोबाइल नंबर लिख देंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे जमाकर्ता का हस्ताक्षर है, सिग्नेचर कर दीजिएगा। यहाँ पे सिग्नेचर करने के बाद इस फॉर्म को फिर से अपलोड करना है। तो चलिए कैसे अपलोड करना है ये भी देख लेते हैं। तो डाउनलोड करके इस प्रकार से सब कुछ भर देना है। देख पा रहे होंगे क्या क्या यहाँ पे भरा गया है। तो इसी प्रकार से आप भी भर देंगे, ठीक है। भरने के बाद ये ज़रूरी नहीं है, मैंने देखिए यहाँ पे कंप्यूटराइज ही किया है, लेकिन आप पेन से भी लिख सकते हैं, कलम से भी लिख सकते हैं। लिखने के बाद यहाँ पे देखिए सिग्नेचर वगैरह भी आप कर सकते हैं और एड्रेस वगैरह जो प्लेस है वो लिखेंगे, अपने ज़िला का नाम या अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम या फिर अपने गांव का नाम वगैरह लिख के यहाँ पे
कोई भी एक चीज़ लिख कर यहाँ पे सिग्नेचर करके इसको अपलोड करना है, ठीक है। अपलोड करना है, कैसे अपलोड करना है, देखिए जो फॉर्म है यहाँ पे जहाँ से डाउनलोड किया आपने, ये फॉर्म जो जहाँ से डाउनलोड हुआ इसके नीचे ही आपको बटन मिल जाएगा अगला का। तो अगला पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको अपलोड करने का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पे चूज़ करेंगे, सबसे पहले इस पे क्लिक करेंगे, जो आपने भरा है फॉर्म उसको यहाँ से क्लिक करेंगे और ओपन करेंगे तो यहाँ पे प्रीव्यू के रूप में देखिए दिखाता भी रहेगा, देख भी सकते हैं कि जो आपने अपलोड किया है वो सही से अपलोड हुआ है कि नहीं। अगर अपलोड नहीं होता है सही से, आधा अधूरा अपलोड होता है, तो दोबारा से आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और दोबारा से अपलोड कर लेंगे। फिर यहाँ पे अगर आपका 50,000 से ज़्यादा अमाउंट है तो यहाँ पे जो भी आपका ये पैन कार्ड नंबर है वो यहाँ पे डालेंगे, ठीक है। ये देखिए इस प्रकार से आप डाल देंगे और यहाँ पे पैन कार्ड की फोटोकॉपी जो है आपको यहाँ पे चूज़ करेंगे और पैन कार्ड को अपलोड कर देंगे। मैं सैंपल के रूप में आपको एक दिखा दे रहा हूँ सिर्फ। तो यहाँ पे पैन कार्ड को अपलोड कर देंगे तो यहाँ पे पैन कार्ड भी आपका दिखने लगेगा, ठीक है, पैन कार्ड भी दिखने लगेगा। चलिए मैं आपको दिखाई देता हूँ करके। ये देखिए यहाँ पे चूज़ पे क्लिक करेंगे और जो भी आपका पैन कार्ड है उसको यहाँ से सेलेक्ट करके अपलोड कर देंगे। मैंने डाल दिया, देखिए पैन कार्ड भी आ चुका है। तो इसी प्रकार से आपको भी अपलोड कर देना है। देखिए अपलोड का ऑप्शन यहाँ पे दिखाई देगा तो अपलोड कर देंगे तो आपका आवेदन पत्र और ये पैन कार्ड दोनों अपलोड हो जाएगा। अपलोड होने के बाद यहाँ पे अगला का ऑप्शन दिखाई देगा। तो मैं यहाँ पे अगला पे क्लिक नहीं कर रहा हूँ। जैसे ही अगला पे क्लिक करेंगे आपको मैसेज मिल जाएगा। इस तरीके का आपको मैसेज मिल जाएगा कि आपका दावा स्वीकार कर दिया गया है और आपका दावा अनुरोध संख्या दिखा देगा। तो और आपके मोबाइल पे मैसेज भी चला जाएगा। अगर आपने ईमेल आईडी डाला था तो ईमेल आईडी पे भी मैसेज चला जाएगा और समय समय पे आपको मैसेज मिलता रहेगा कि आपका सेलेक्ट हुआ, कब मिलेगा पैसा, ये सब जानकारी जो है आपको मैसेज के माध्यम से मिलता रहेगा। तो इस प्रकार से फॉर्म को भरना था। मैं सबमिट इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि आगे और भी आप लोगों के लिए जो जानकारियाँ हैं कुछ कुछ, तो वो अगर मैं सबमिट कर दूंगा तो फिर दोबारा से मैं फॉर्म को नहीं कंप्लीट कर पाऊँगा। इसलिए अगला वीडियो के लिए ही मैं इसे सबमिट नहीं कर रहा हूं, ताकि आगे जो कुछ जानकारी आपको देनी होगी तो मैं फिर से आपको दे पाऊंगा, इसलिए सबमिट नहीं कर रहा हूं। तो सीधे आपका ये मैसेज मिल जाएगा तो आपका फाइनल हो जाएगा। जैसे ही अगला पे क्लिक करेंगे, जैसे ही यहाँ पे अगला बटन पे क्लिक करेंगे फाइनल आपका हो जाएगा, फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। तो इस प्रकार से आवेदन करना था। अगर आपको कुछ जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट करें, मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा। और मैंने शुरू में ही बता दिया कि अगर आपका NPCI से लिंक नहीं है खाता संख्या तो ये फॉर्म डाउनलोड कर लें rojgarbihar.com से। देख पा रहे होंगे यहाँ पे लिंक दिया हुआ है rojgarbihar.com पे NPCI DBT form, यहाँ से डाउनलोड कर लें और इस फॉर्म को भर कर, ठीक है, फॉर्म को भर कर आप अपने बैंक में जमा करें, आपका लिंक हो जाएगा आधार से, ठीक है। तो इस प्रकार से फॉर्म भरना था। उम्मीद करता हूँ जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे, चैनल को Subscribe कर ले पल पल की अपडेट के लिए। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।